Hello everyone, welcome to our YouTube channel, myself Arvind Yadav. आज की वीडियो में हम करेंगे कंप्यूटर टॉपिक के इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों का डिस्कशन। तो जैसा कि आपको पता है कि मध्य प्रदेश सब इंजीनियर एग्जाम में दो हज़ार पाँच सौ सत्तावन पोस्ट की वैकेंसी आई आई है और जिसमें सिविल ब्रांच की 1900 सीटें हैं। उसके अलावा जो मध्य प्रदेश सब इंजीनियर एग्जाम है, जिसका एग्ज़ाम होने की डेट है 24 सितंबर और 24 सितंबर को एग्ज़ाम होगा, जो कि आज से सिर्फ 24 दिन बचे हुए हैं। साथ ही अगर देखें तो मध्य प्रदेश सब इंजीनियर एग्जाम का पैटर्न 200 मार्क का पेपर होता है, 100 मार्क जो कि टेक्निकल होता है और 100 मार्क नॉन टेक्निकल होता है। तो नॉन टेक्निकल सब्जेक्ट में कंप्यूटर एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है और कंप्यूटर से 14 मार्क के क्वेश्चन जो कि मध्य प्रदेश सब इंजीनियर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हर आने वाली वीडियो का पता चलता रहे। साथ ही हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छे तरीके से होती रहे। About me, myself Arvind Yadav, here is my contact number. अगर कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। साथ ही अपने क्वेश्चन किसी भी तरह के भेज सकते हैं, जिसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। उसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जितने भी पीडीएफ अवेलेबल हैं वो सारे अपलोड किए गए हैं, इसी नंबर से कनेक्टेड हैं। जैसे कि परीक्षा धाम बुक, पुणेकर बुक या जितने भी पीडीएफ करंट अफेयर के, मध्य प्रदेश जीके के या यूथ पब्लिकेशन की जितनी भी बुकें होती हैं, सारे हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है कंप्यूटर के एमसीक्यू क्वेश्चनों का डिस्कशन और कंप्यूटर सब्जेक्ट जो कि 14 मार्क का आता है और आज हम कंप्यूटर एमसीक्यू टॉपिक का डिस्कशन करेंगे। साथ ही उसके आई सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को काफ़ी अच्छे और बारीकियों से समझेंगे, जो कि हमारे sub engineer exam point of view से काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि हार्डवेयर डिवाइस कौन सी है जिसे आमतौर पर कंप्यूटर का ब्रेन कहते हैं। तो हार्डवेयर डिवाइस जिसे कंप्यूटर का ब्रेन किसे कहते हैं, तो सीपीयू को। सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है, तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। उसके अलावा रैम का रैंडम एक्सेस मेमोरी। और हार्ड हार्डवेयर डिवाइस क्या होती है, जिनको हम छू सकते हैं, जो फिजिकली अपीयरेंस होती है, जो दिखाई देती है, उन्हें हम हार्डवेयर डिवाइस कहते हैं। सॉफ्टवेयर डिवाइस जो एप्लीकेशन के थ्रू वर्क करती हैं, उन्हें सॉफ्टवेयर डिवाइस कहते हैं। तो जैसे कि हार्डवेयर डिवाइस, तो हार्डवेयर डिवाइस में जैसे सीपीयू आ जाता है, जिसको हम कंप्यूटर का ब्रेन कहते हैं। तो कंप्यूटर का ब्रेन यानी दिमाग क्या होता है, तो सीपीयू होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट।
किसी प्रोग्राम में बग क्या होता है? तो किसी प्रोग्राम में बग जो होता है वो एरर होता है। तो बग जो कि होता है वो एरर होता है। तो एरर जैसे किसी प्रोग्राम का हम पेज लॉगिन करते हैं तो वो ओपन नहीं होता, एक्सेस नहीं कर पाता है, तो उसे बग कहते हैं। तो उस चीज़ को हम बग यानी एरर कहते हैं। बग का मतलब होता है एरर। जैसे कि मैनुअल टेस्टर होते हैं तो वो क्या करते हैं, तो वो बग को रेज करते हैं और बग को रेज करके जीरा एप्लीकेशन पर अपलोड करते हैं, जिससे उनको बग का पता चल जाता है। जो कि पहले जैसे कि कोई भी सॉफ्टवेयर बनता है तो सॉफ्टवेयर पहले बनता है, उसके बाद वो टेस्टिंग के लिए जाता है और टेस्टिंग जो टेस्ट इंजीनियर होते हैं वो बग को खोजते हैं कि कहाँ कहाँ एक नहीं वर्क करता। फिर वो जीरा एप्लीकेशन में जाके वो सॉफ्टवेयर अपलोड करते हैं और डेवलपर उसको उस बग को रिमूव करता है। तो बग इन द सेंस मतलब एरर। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर को टेलीफोन लाइनों टेलीफोन लाइनों को प्रयोग करके डाटा अंतरित करने की अनुमति देता है? तो अनुमति देता है वो मॉडम होता है। टेलीफोन लाइनों का प्रयोग करके डाटा अंतरित करने की अनुमति देता है तो मॉडम। मॉडम के थ्रू डाटा डाटा को चेंज अंतरित करने की अनुमति देता है। सीपीयू क्या होता है? तो सीपीयू कंप्यूटर का ब्रेन होता है, जिसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। प्रिंटर क्या है? तो प्रिंटर जिसे हम प्रिंट करते हैं और प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है। अगला क्वेश्चन आते हैं, पहला संक्रियात्मक इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर है। तो पहला संक्रियात्मक इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर जो कि इनिएक है, इनिएक जो कि पहला संक्रियात्मक इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर है। निम्नलिखित में से कौन सा सही रूप है? तो सही रूप क्या है? तो सही रूप है world wide web. W W W W का फुल फॉर्म क्या होता है? World wide web. इसको किसने खोज की थी? टिम टिम बर्नर्स-ली ने खोज की थी। वर्ल्ड वाइड वेब क्या है? तो एक इंटरनेट है और ये सर्वर प्रोवाइड करता है सबको। उसके बाद अगला आता है सीपीयू। सीपीयू क्या है? तो सीपीयू जो कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट नाम से जाना जाता है। तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और इसके अलावा इसको क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर का ब्रेन कहते हैं। एक हार्डवेयर डिवाइस होती है सीपीयू जो एक्सटर्नली जोड़ी जाती है। निम्नलिखित उत्पादों में कौन सा उत्पादन पेंटियम ब्रांड नाम से बेचा जाता है? तो पेंटियम ब्रांड नाम से जो बेचा जाता है उसे बोलते हैं सीपीयू यानी central processing unit. W W W W का आविष्कार तथा संस्थापक हैं। तो डब्ल्यू डब्ल्यू के आविष्कारक जो कि टिम बर्नर्स-ली हैं। उसके अलावा डब्ल्यू डब्ल्यू का फुल फॉर्म क्या होता है? World wide web.
उसके बाद बिल गेट्स किसके फाउंडर हैं? तो बिल गेट्स जो कि माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर हैं। और माइक्रोसॉफ्ट क्या बनाती है? तो माइक्रोसॉफ्ट एक चिप बनाने की कंपनी है। उसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट ने और भी प्रोडक्ट को जो कि डेवलप किया था। तो बिल गेट्स जो कि माइक्रोसॉफ्ट के आविष्कारक और फाउंडर हैं और टिम बर्नर्स-ली डब्ल्यू डब्ल्यू के हैं। निम्नलिखित में से कौन से आविष्कारक और संस्थापक हैं? तो आविष्कारक और संस्थापक जो दोनों हैं तो वो हैं टिम बर्नर्स-ली। पहले इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर क्या था? तो पहला इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर अगर हम जाने तो इसको कहते हैं वाल्व। तो इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर क्या था? तो वो वाल्व था। ठीक, तो इस तरह से हमने 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को डिस्कशन किया। अनुपम क्या है? तो अनुपम जो कि एक सुपर कंप्यूटर है। सुपर कंप्यूटर जिस जो हाई स्पीड से वर्क करता है उसे सुपर कंप्यूटर कहते हैं। इसकी क्षमता ज़्यादा होती है नॉर्मल कंप्यूटर से। तो अनुपम जो कि एक सुपर कंप्यूटर है। निम्नलिखित में से कौन सा आविष्कारक और संस्थापक है? तो आविष्कारक संस्थापक कौन है? तो सीडेक। सीडेक जो कि पुणे में है। सीडेक जो कि पुणे में है और ये आविष्कारक और संस्थापक दोनों हैं। कंप्यूटर की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो कंप्यूटर की सबसे छोटी इकाई बिट होती है। बिट जो कि कंप्यूटर की सबसे छोटी इकाई होती है। बिट से बड़ा क्या होता है? तो निबल होता है। ये एक, एक निबल बराबर कितने बिट? एक निबल बराबर कितने बिट? तो चार बिट होते हैं। एक निबल बराबर चार बिट होते हैं। कौन सी भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर परियोजना है? तो ये परियोजना है अनुपम। अनुपम अनुपम एक सुपर कंप्यूटर है। एक कंप्यूटर की स्मृति सामान्य तौर से किलोबाइट और मेगाबाइट के रूप में व्यक्त की जाती है। एक बाइट बना होता है। तो जो एक कंप्यूटर की मेगाबाइट के रूप में व्यक्त की जाती है वो होती है, तो वो होती आठ द्विधारी यानी ऑक्टल नंबर पर वर्क करती है। स्पैम किस विषय से संबंधित है? तो स्पैम कंप्यूटर से संबंधित है। जो ईमेल में इशू आता है उसे स्पैम कहा जाता है। डाटा के प्रेषण की गति को मापने के लिए किस विषय से संबंध है? तो उसका संबंध जो कि कंप्यूटर से है। इंस्ट्रक्शन के उस समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या करना है? तो उसको बताते हैं प्रोग्राम। जैसे इंस्ट्रक्शन के उस समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है क्या करना है, तो उसे कहते हैं प्रोग्राम। प्रोग्राम जो कि हम डाटा एक डाटा और कंप्यूटर लैंग्वेज के रिक्वायर होता है। जैसे प्रोग्रामिंग क्या होती है? तो जैसे C programming, C plus plus programming, Java, Python, ये सब प्रोग्रामिंग होती हैं।
निम्नलिखित में से कौन से भारत के सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है? तो भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी टीसीएस है। टीसीएस। और टीसीएस का फुल फॉर्म क्या है? Tata consultancy service. Tata consultancy service सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी भारत की है। जब कोई कंप्यूटर कोई क्रमादेश लागू होता है तो यह क्रमादेश कहाँ पर अटक जाता है? तो यह क्रमादेश रैम में अटक जाता है। रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? Random access memory. रोम का क्या फुल फॉर्म होता है? Read only memory. तो क्रमादेश लागू होता है तो क्रमादेश कहाँ पर अटक जाता है? तो रैम में अटक जाता है। कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति जो कि रोम होती है, रोम यानी रीड ओनली मेमोरी। निम्नलिखित में से कौन सा निर्गम उपकरण नहीं है? तो निर्गम उपकरण नहीं है प्रकाशित लक्षण अभिज्ञानता। पहली कंप्यूटर भाषा कौन सी विकसित की गई थी? तो पहली कंप्यूटर भाषा फोर्ट्रन जो कि विकसित की गई थी। कंप्यूटर के लिए आईसी चिप आमतौर पर बनाए जाते हैं तो आईसी चिप जो कि सिलिकॉन के बनाए जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बल्ब का हिस्सा नहीं है? तो बल्ब का हिस्सा नहीं है गैस प्लाज्मा। लेजर प्रिंटर निम्नलिखित में से कौन से लेजर प्रकार प्रयुक्त होता है? तो सी यानी अर्धचालक लेजर। पहला कंप्यूटर किसे बनाया था? तो पहला कंप्यूटर जो कि चार्ल्स बैबेज ने बनाया था। तो पहला कंप्यूटर किसने बनाया था? तो चार्ल्स बैबेज ने बनाया था। आधुनिक कंप्यूटर का लघु रूपकरण संभव हो सकता है निम्नलिखित में से प्रयोग से, तो समाकलित परिपथ चिप में। किस किस आंकड़ा चयन के रिकॉर्डों को वृक्षाकार संचयन क्या कहलाता है? तो श्रेणी मॉडल कहलाता है। निम्न में से कौन से कंप्यूटर आंकड़ों और त्रुटियों को प्रदर्शित करता है? तो आंकड़ों और त्रुटियों को प्रदर्शित करता है बग। बग जो कि एरर और इन सब चीज़ों को प्रदर्शित करता है। निम्न में से कौन सी यंत्र सामग्री नहीं है? तो यंत्र सामग्री नहीं है तो वो है प्रचालन तंत्र। जब कोई कंप्यूटर एक छोटे क्षेत्र में बिना टेलीफोन और तारों से परस्पर जोड़ दिया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं जैसे छोटे क्षेत्रों में तो स्थानीय क्षेत्र नेटवर्क, इसे कहते हैं लान यानी local area network. Local area network को हम क्या कहते हैं? तो लान यानी स्थानीय क्षेत्र नेटवर्क के नाम से भी जाना जाता है। आईसी चिप का निर्माण किया जाता है तो आईसी चिपों का निर्माण किया जाता है तो वो निर्माण किया जाता है सिलिकॉन से। सिलिकॉन से आईसी चिप का निर्माण होता है। आजकल सबसे अधिक प्रयोग होने वाली निवेश युक्ति यानी इनपुट डिवाइस क्या है? तो सबसे ज़्यादा उपयोग की जाने वाली इनपुट डिवाइस जो कि माउस है। पद एम बी एम का प्रयोग होता है तो एम बी एम का प्रयोग होता है तो वो कहते हैं मेगाबाइट्स के लिए। मूल निवेश, मूल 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 निवेश निर्गम प्रणाली में कंप्यूटर विद्यमान रहता है तो वो विद्यमान रहता है वाल्व में। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया? तो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार इनमें से कोई नहीं किया, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार ब्लेज पास्कल ने किया था। कंप्यूटर कंप्यूटर की भाषा मेगाबाइट में कितने बाइट होते हैं? तो मेगाबाइट मेगाबाइट यानी एमबी एमबी में कितने बाइट होते हैं? तो एक हज़ार ये बाइट के हिसाब से करें तो दस हज़ार अड़तालीस चार सौ छिहत्तर बाइट होते हैं, यानी ऑप्शन डी करेक्ट हो जाता है। सुपर कंप्यूटर के शब्द लंबाई का परास यानी रेंज होता है तो रेंज होता है सिक्सटी फोर बीट, तो सिक्सटी फोर बीट जो कि सुपर कंप्यूटर के रेंज होता है। कंप्यूटर कंप्यूटर वायरस केवल एक प्रकार का सॉफ्टवेयर जो मुख्यतः नष्ट होता है प्रोग्रामों में। निम्न में से उस यंत्र का नाम बताइए जो कंप्यूटर को टेलीफोन लाइन से जोड़ता है, तो उस यंत्र का नाम है मॉडेम। कंप्यूटर सिस्टम के किस किस भाग को भौगोलिक रूप से प्रदर्शन स्पर्श किया जा सकता है? तो हार्डवेयर को भौगोलिक रूप से स्पर्श किया जा सकता है। डॉट मैट्रिक्स किस ए, किसका प्रकार है? तो डॉट मैट्रिक्स किसका प्रकार है? तो डॉट मैट्रिक्स जो कि एक प्रिंटर होता है। डॉट मैट्रिक्स जो कि एक प्रिंटर का प्रकार है। माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन का संबंध किस उद्योग से है? तो माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन का संबंध कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से है। कौन सा पार्ट कंप्यूटर का ब्रेन होता है? तो सीपीयू होता है। सीपीयू का full form central processing unit. निम्न में से कौन सा सिस्टम कंपोनेंट कंप्यूटर मस्तिष्क होता है? तो सिस्टम कंपोनेंट कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है, उसे बोलते हैं सीपीयू यानी central processing unit. Computer printer किस प्रकार का डिवाइस है? तो कंप्यूटर प्रिंटर जो कि एक आउटपुट डिवाइस है। कंप्यूटर को विल कंप्यूटर का will permanent memory क्या होता है? तो will permanent memory रोम होता है। कंप्यूटर का ये उपयोग आने वाली आईसी चिप किससे बनी होती है? तो आईसी चिप जो कि सिलिकॉन की बनी होती है। निम्न में से किस प्रकार हार्डवेयर नहीं है? तो हार्डवेयर जो कि जावा नहीं है, जावा एक प्रोग्राम है। प्रोसेसर एक हार्डवेयर है, प्रिंटर एक हार्डवेयर है, माउस एक एक हार्डवेयर है। माउस क्या है? तो माउस एक इनपुट डिवाइस है, प्रिंटर जो कि एक आउटपुट डिवाइस है, और जावा जो कि एक प्रोग्राम है। ये हार्डवेयर डिवाइस नहीं है बल्कि एक सॉफ्टवेयर डिवाइस है।
लोकल एरिया नेटवर्क निम्नलिखित में से किस किस ए, मद का प्रयोग नहीं किया जाता है? तो मद का प्रयोग नहीं किया जाता तो जावा में लोकल एरिया नेटवर्क का प्रयोग नहीं किया जाता। कंप्यूटर की डाटा सीपीयू को परिधि यंत्रों को अलंकरण किस माध्यम से किया जाता है? तो कंप्यूटर पोर्ट्स के द्वारा किया जाता है। एक ही समय पर दोनों दिशाओं में डाटा भेजने को कौन सी संचार विधि प्रयुक्त की जाती है? तो फुल डुप्लेक्स विधि उपयोग की जाती है। घरेलू उपकरणों में घरेलू उपकरणों में निर्मित छोटे और सस्ते कंप्यूटर किस प्रकार के होते हैं? तो वो उपयोग होते हैं माइक्रो कंप्यूटर। माइक्रो कंप्यूटर जो कि घरेलू उद्योगों में यूज होते हैं। उस उक्ति का नाम कहा, क्या कहा जाता है जो कंप्यूटर आउटपुट को टेलीफोन लाइनों के प्रेषित करने के लिए रूपांतरित करता है? तो उस उक्ति उस उक्ति को कहा जाता है मॉडेम। मॉडेम जो कि उस उक्ति को कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली का भाग है? तो प्रोटोकॉल लर्निंग आर्ची यानी उपयुक्त सभी जो कि इसका भाग है। निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? तो सर्च इंजन कौन सा नहीं है? तो सर्च इंजन जो कि साइंस डायरेक्टर नहीं है। तो इस तरह से जो सर्च इंजन नहीं होता है वो साइंस डायरेक्टर नहीं होता है। संचार नेटवर्क किसका प्रयोग बड़ी संस्थाओं के प्रादेशिक, राष्ट्रीय और वैश्विक क्षेत्र में किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है वैन यानी वाइड एरिया नेटवर्क। लैन का फुल फॉर्म क्या होता है? तो लोकल एरिया नेटवर्क। मैन का full form metropolitan area network. Computer निम्नलिखित में कौन सा कार्य नहीं करता? तो कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता? तो अंडरस्टैंडिंग जो कंप्यूटर कार्य नहीं करता है। निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है? तो हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है ऑपरेटिंग सिस्टम। निम्नलिखित में से संबंधित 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 पद नहीं है। तो संबंधित पद कौन सा नहीं है? तो संबंधित पद जो कि प्रिंटर नहीं है। इंटरनेट संबंधित पद जो नहीं है वो प्रिंट प्रिंटर नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा स्टोरेज माध्यम नहीं है? तो स्टोरेज माध्यम जो नहीं है वो कीबोर्ड है। कीबोर्ड जो कि एक इनपुट डिवाइस है। कंप्यूटर के संदर्भ में सॉफ्टवेयर का क्या अर्थ है? तो कंप्यूटर के संदर्भ में सॉफ्टवेयर का अर्थ है कंप्यूटर प्रोग्राम। एक निबल में कितने बीटों के बराबर होता है? तो एक निबल जो कि एक निबल कितने बीटों के बराबर होता है? तो चार बीटों के बराबर होता है। तो इस तरह से हमने 64 इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का डिस्कशन किया। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। So thank you so much for watching this video.